Hello traders and welcome to the studio. Daily time frame पर वोलेटिलिटी को देखेंगे, सारे एनालिसिस आज के दिन हम जो करेंगे, आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखिए यहाँ पर हमने प्राइस को हाइड कर दिया, सिर्फ वॉल्यूम्स को देखिए डिक्रीजिंग फॉर्म हुए हैं, आज बाइंग करनी है, इसके ऊपर तो न जाने कितनी ट्रेड्स हमने एग्जीक्यूट करके आपको दिखाया और सिर्फ और सिर्फ हमें बाइंग करनी है। तो प्राइस हमारा बस नीचे नहीं जाना चाहिए, अगर इसने सपोर्ट तोड़ा तो ठीक है, फिर हम एग्जीक्यूशन नहीं करेंगे। मॉर्निंग में जिस तरह के इसने सिम्टम्स दिखाए थे ना, यहाँ पर जैसे ही एट्थ ऑफ दिसंबर के लो के अंदर, मतलब कि एट्थ ऑफ दिसंबर की रेंज के अंदर जैसे ही मार्केट ने री एंटर किया ना, ये रेजिस्टेंस तो शुरुआत में ही ब्रेक कर रही थी और ये जो ग्रीन वाली कैंडल का है ये रेजिस्टेंस है। प्राइस 8 दिसंबर के लो से लेकर के इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई तक का एक मूवमेंट हमें एक्सपेक्ट है कि यहाँ तक मार्केट को दिखाना चाहिए और आज डेली टाइम फ्रेम पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होंगे। बहुत अच्छी तरह से इस ट्रेड को हम लोग आज के दिन समझेंगे। पिन बार की जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं, Hammer, Hammer कैंडल्स की जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं, Hammer को कैसे हम लोग यूज़ करते हैं, कर सकते हैं, पॉइंट ऑफ एक्शंस पर किस तरह से हम लोग Hammer को यूज़ करते हैं, इन सारी चीज़ों को धीरे धीरे करके और वन बाय वन हम समझेंगे। हैमर्स को एक्चुअली कई सारे पार्ट्स में डिवाइड किया गया, सो उन सारी चीज़ों को हम आगे चल करके बहुत डीप में डिस्कस करेंगे। 529 क्वान्टिटी के साथ में ओवरऑल को हम ट्रेड करें। इस वक्त का जो हमारा रनिंग प्राइस चल रहा है, रनिंग प्रॉफिट चल रहा है 10,500 के अराउंड हम इसके अंदर बने हुए हैं। और अभी देखिएगा ये प्रॉफिट हमारा जो हम बोल रहे हैं ना कि वो जो ग्रीन वाली कैंडल्स के हाई तक उसको जाने जाना है, हम अपने टारगेट का वेट करेंगे। एंड अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा।
क्वांटिटी के साथ में हम इसके अंदर पोजीशंस होल्ड कर रहे हैं, जो कि मॉर्निंग में अपनी कल की कैंडल के लो के पास हमने अपनी एंट्री ली थी एंड उस वक्त का जो स्विंग फॉर्म हो रहा था वहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा करके अभी भी हम वेट करें अपने टारगेट्स के लिए।
चैनल पर
एग्जैक्ट जो हमारा टारगेट एरिया है 1463.55, ये हमारा टारगेट पॉइंट है। सो यहाँ तक प्राइस के हम जाने का वेट करेंगे और टेक्निकली देखेंगे तो सिक्स्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल का जस्ट हाई हमारा टारगेट है। ये एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस है आज के लिए, तो बिल्कुल नॉच पर नहीं, हल्का सा बफर दे करके हमने थोड़ा सा उसको नीचे कर रखा है, एक दो रुपये शायद बफर दिया हुआ है। तो जैसे ही प्राइस इस कैंडल के पास तक पहुंचेगा, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि प्राइस को इस लेवल तक जो हमारी सिक्स ऑफ दिसंबर की कैंडल इसके हाई तक प्राइस, इसके हाई तक मार्केट को जाना चाहिए। सो अभी हम वेट कर रहे हैं, इसके अंदर काफ़ी अच्छा मोमेंटम ओवरऑल ने हमें दिखाया है। सबसे पहली चीज़ डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग्स, लोअर टाइम फ्रेम की रीडिंग्स, वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस। इसके बाद में एक टॉपिक जो आज हम आपको क्लियर करने की कोशिश करेंगे which is hammer. Hammer हमारी एक ट्रेडिशनल candlestick pattern है। Hammer को बहुत तरह से यूज़ किया जाता है। कुछ ट्रेडर्स इसे डुएट में यूज़ करते हैं, मतलब दो कैंडल्स को मिला करके एक Hammer का यूज़ करेंगे। कुछ में दो से ज़्यादा तीन, चार या पांच कैंडल्स मिला करके उसमें अपने एक Hammer का क्या यूज़ होगा, इस तरह से कैंडल्स का यूज़ करते हैं, Hammer का यूज़ करते हैं। दो, तीन, चार या पांच कैंडल्स मिला करके जो बात हम बोल रहे हैं शायद आप समझ पा रहे होगे कि जैसे एक तो ये अपना Hammer बना, अब यहाँ से ये नेकेड ऐसे ही यूज़ नहीं हो जाएगा कि यहाँ पर ये कैंडल बन गया और हमने इसका नेकेड यूज़ कर लिया, क्योंकि ये फिर सब लोग कर रहे हैं। हमें कुछ करना होता है कि किस तरह से हम कुछ कैंडल के कॉम्बिनेशंस में अपने Hammer को मर्ज करें और उस पूरी फॉर्मेशन का यूज़ Hammer के अकॉर्डिंग करें।
अभी आगे चल करके इस चीज़ को हम लोग और देखेंगे। अभी आगे चल के हम इसको और थोड़ा गौर से देखेंगे। इसके पहले अपने आज की पोजीशंस को देख लेते हैं, जैसे कि लोअर टाइम फ्रेम पर आएंगे। हमारा जो एग्जैक्ट टारगेट पॉइंट है one four six three point double five. यहाँ पर देखिए इस जगह पर वॉल्यूम्स के कन्फर्मेशंस के साथ में ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया था। डाउन साइड की तरफ वॉल्यूम्स गिर रहे हैं एंड यहाँ पर देखिए एक Hammer का pattern यूज़ हुआ है इस जगह पर, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। Hammer का यूज़ बेसिकली बहुत एक कह सकते हैं कि बहुत इजी मेथड होता है कि Hammer को हम लोग देख लें, बट दिक्कत ये होती है कि जब हम लोग किसी भी pattern को, सिर्फ Hammer ही नहीं किसी भी pattern को अगर हम सही जगह पर ना देखें, एक बहुत ट्रेडिशनल कैंडल होती है, बहुत एंट्री लेवल पर इसका यूज़ किया जाता है। हम इतना ज़्यादा Hammer वगैरह को यूज़ नहीं करते क्योंकि हम जिन पैटर्न्स को यूज़ करते हैं वो हमारे सेपरेट कैंडल्स हैं, हमारी फिक्स्ड फॉर्मेशंस होती हैं, हम उन्हीं फॉर्मेशन का यूज़ करते हैं। लेकिन अब क्योंकि शुरुआत करनी है तो वहाँ से नहीं, धीरे धीरे करके आप जो सबसे छोटी फॉर्मेशन, सबसे छोटी कैंडल है उसके बड़े जैसे Hammer हो गया, इसमें शूटिंग स्टार आ जाएगा, इवनिंग स्टार आ जाएगा, कभी भी हम आपको इन पैटर्न्स के ऊपर, इन candlestick के ऊपर बात करते हुए दिखाई ही नहीं पड़ेंगे, क्योंकि ये जितनी भी candlestick काफ़ी पहले हमने पढ़ी पढ़ के छोड़ दी हैं। आज भी अगर अनकॉन्शियस माइंड के साथ हो सकता है हम इसका यूज़ आपको इतना सेंटर में ना रखें, लेकिन कहीं ना कहीं इसका यूज़ हो रहा होता है। सिंगल कैंडल का यूज़ नहीं कर रहे हैं, उसमें दो या तीन कैंडल को मर्ज कर दे रहे हैं। I hope के समझ पा रहे होंगे जो चीज़ हम साफ करना चाह रहे हैं आपको। कोई भी कैंडल है उस वो फॉर्म किस जगह पर हो रही है, किस पॉइंट पर फॉर्म हो रही है ना, वो जगह बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कुछ पाँच से छः फॉर्मेशन हैं, कैंडल्स को परसेंटेज वाइज टेक्निकल लैंग्वेज में डिवाइड कर दिया जाता है। टेक्निकल एनालिसिस के अंदर ninety percent, sixty percent, thirty five percent, fifty percent इस तरह से करके, तो वो चार्ट भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। कुल मिलाकर के आज का जो वीडियो इसमें आप Hammer को बहुत अच्छी तरह से समझ जाओगे, जान जाओगे उसको कि जब आपके पॉइंट ऑफ एक्शन पर अगर Hammer फॉर्म हो रहा है तो यूज़ बेसिकली किस तरह से करना है आप इसको समझ जाओगे। तो शुरुआत करता है इसके वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे, थोड़ी सी भी अगर आपको वीडियो के थ्रू हेल्प मिलती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड ये जो भी फॉर्मेशन या pattern हम बताते हैं ना, ये सारे के सारे लाइव मार्केट के होते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये जो दो कैंडल्स ने मिल करके जो फॉर्मेशन क्रिएट कर दी है, अभी हमने कहा ना कि एक तो होता है कि आप सिंगल सिर्फ इसी फॉर्मेशन को ले लो, तो नेकेड सिर्फ आप अगर इस फॉर्मेशन को लोगे, सिर्फ इसी एक कैंडल को यूज़ करोगे तो हो सकता है इतने अच्छे रिजल्ट्स आपको ना मिले। तो हम लोग क्या करते हैं ना, दो कैंडल्स या उसके पहले की, जैसे Hammer बनने से पहले एक पर्टिकुलर टाइप की कैंडल, जैसे सेम बिल्कुल बहुत अच्छा एग्जांपल हमें यहाँ पर मिल रहा है इस जगह पर, तो कुछ इस तरह की कैंडल, ये भी हम बताएंगे आपको, कुछ इस तरह की कैंडल हमें चाहिए होती है। नेकेड यूज़ हम नहीं करेंगे, कुछ एक या दो कैंडल्स को मिलाने के बाद में ही हम इस Hammer का यूज़ करते हैं। अभी देख लेना, मार्केट इस जोन को ब्रेक करने के बाद में एक या दो ही कैंडल में हमको हमारा टारगेट दे देगी।
इस वक्त के अपने प्रॉफिट्स देख ले कितने क्या चल रहे हैं।
अब इसमें प्रॉफिट से ज़्यादा जो जो कैंडल्स हम आपको बता रहे हैं उन कैंडल्स का देखना, ग्रीन वाली कैंडल का हाई ब्रेक करते हैं मार्केट में एक बड़ा सा मोमेंटम आएगा और I am sure कि वहाँ पर प्रॉफिट्स में हमको जितना भी टारगेट है सारा का सारा मिलेगा। अभी के हमारे जो प्रॉफिट्स हैं टेन थाउजेंड से इंक्रीज होकर के इलेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के राउंड हम बैठे हुए हैं एंड वेट कर रहे हैं। अभी भी प्राइस हमको पूरा और चांसेस हैं कि टारगेट हिट करने के बाद में अगर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होगा ना तो टारगेट से ऊपर मार्केट को सस्टेन करना चाहिए, उसके ऊपर ही क्लोजिंग देनी चाहिए। तो अब बारी है Hammer की। Hammer की सारी पॉसिबिलिटीज़ को एक एक करके हम लोग अब समझते हैं।
इस वाले चार्ट का स्क्रीनशॉट आप ले करके अपने पास सेव कर लीजिएगा। देखिए इतने तरह के कैंडल्स के फॉर्मेशंस होती हैं, इतनी टाइप ऑफ कैंडल्स बनती हैं Hammer के अंदर, सिर्फ Hammer Hammer. अब यहाँ पर देखिए सबसे जो बेहतर माना जाता है कि थोड़ी सी विक आपके कैंडल के अपोजिट साइड में बनी होनी चाहिए। सिर्फ यहाँ पर आप देखिए इन दोनों कैंडल्स को देखोगे तो एक विक तो इस साइड में है बट इसके अपोजिट डायरेक्शन में एक भी विक नहीं बनी हुई है। अगर अपोजिट डायरेक्शन में विक निकलती है तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैंडल बन जाती है। एक्चुअली टेक्निकल एनालिसिस के अंदर एक कैंडल होती है जिसको कि लैंग्वेज में, टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं मारूबोजू कैंडल। मारूबोजू कैंडल आपने देखा होगा कि अगर कोई भी इसको पढ़ा रहा है या समझा रहा है ना तो इसको बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल के रूप में पढ़ाएगा, लेकिन एक्चुअली ये बहुत वीक होती है। जिस भी कैंडल में विक नहीं होती है वो कैंडल बहुत वीक मानी जाती है। इस चीज़ को आप किसी भी कैंडल के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। अगर कोई भी कैंडल आपकी फॉर्म हो रही है, अगर उसके एक ही साइड में विक है तो वो कैंडल थोड़ी सी वीक होगी अगर हम कंपेयर करेंगे उस कैंडल के साथ में जिसमें कि विक निकली हुई है। तो यहाँ पर देखिए ये तो दोनों चीज़ें सेम है, विक हैं, बट इसके अपोजिट डायरेक्शन में एक भी विक नहीं है। इन दोनों के कंपैरिजन में हम इस वाली कैंडल को एक ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे, ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है। इसके बाद में आती है आपकी ये वाली कैंडल। इस कैंडल की खासियत ये होती है कि इसमें आपको अपोजिट, अभी जैसा हमने बताया था कि बेसिकली अपोजिट डायरेक्शन में विक नहीं होगी, स्ट्रॉन्ग ये भी होती है, बट कंपैरेटिवली अगर हम चार्ट्स को देख रहे हैं कि जितनी भी तरह की हमारे पास Hammer की candlestick फॉर्म हो रही हैं तो इतनी तरह की कैंडल्स हैं। अब इसमें से अगर हम इसको स्टेज वाइज रखना चाहेंगे या इनको ग्रेड देना चाहेंगे तो ये 90%, इससे कम जो होगी वो है 75%, ये कम होगी, परसेंटेज इसकी कम मानी जाती है। ये वाली कैंडल और ये वाली कैंडल ये दोनों ही सेम होंगी। अब देखिए इसमें फ़र्क क्या है, क्योंकि विक तो इसमें भी निकली हुई है और विक इसमें भी है, इसमें भी अपोजिट डायरेक्शन की विक है और इसमें भी विक है। तो ये 90% और ये 75% कैसे? क्योंकि ये ड्राइंग से तो आपको बहुत अच्छी लग रही होगी, लेकिन जब आप जाओगे चार्ट्स के ऊपर तो फिर वहाँ पर कन्फ्यूजन्स, एक्चुअली प्रॉब्लम वहाँ से फिर शुरू होती है। तो देखिए इसमें होता क्या है कि आप इस वाली विक की साइज़ देखो और इस वाले विक की साइज़ देखो। अगर ये जो बॉडी है ये थोड़ा सा भी अप में जाकर के क्लोज कर देती ना तो ये फिर एक इनडिसीजन की कैंडल बन जाती है। आपने सुना होगा डोजी, ये फिर थोड़ी थोड़ी ये डोजी की तरह दिखाई देने लग-, देने लगती है। समझ में क्या आता है यहाँ पर, अपोजिट डायरेक्शन में कैंडल तो हो बट बहुत ज़्यादा बड़ी कैंडल नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा बड़ी विक नहीं होनी चाहिए, तो वो थोड़ी थोड़ी डोजी की शक्ल लेने लगती है। तो इस कैंडल को हम लोग इस वजह से ग्रेड वाइज इसे कम ग्रेडिंग दी जाती है कि 75% ग्रेडिंग के साथ में ये लिस्टेड है। इसके बाद में ये 65%, 90% जो कैंडल है इससे आप कंपेयर करना बाकी सभी कैंडल, क्योंकि ये बिल्कुल आइडियल कैंडल है, आइडियल कंडीशन की कैंडल है। इसके साथ में अगर आप इस वाली कैंडल को कंपेयर करोगे तो देखिए क्या हो रहा है, इसकी बॉडी और विक, पूरी कैंडल का जो साइज़ है ये बड़ा है और इसका साइज़ छोटा है, इस वजह से इसको हम लोग कम पावरफुल मानते हैं। ओके, अब यहाँ पर देखिए क्या है, एक डोजी के अंदर जितनी अहमियत उसके विक की होती है उतनी ही बॉडी की भी होती है। अभी हमने कहा ना कि ये हमारी आइडियल कैंडल है, ये वाली कैंडल सबसे पहली वाली जो 90% की कैंडल बनी हुई है। इसके बाद में जितनी भी कैंडल हैं आप उन सबको कंपेयर करोगे इस वाली कैंडल से। तो अगर हम लोग 90% वाली कैंडल से, यानी कि जो फर्स्ट कैंडल फॉर्म हुई उससे अगर हम इस वाली कैंडल को कंपेयर करेंगे तो क्या फ़र्क दिखाई पड़ता है कि यहाँ पर जो बॉडी है ये देखिए बिल्कुल सेम लाइन ही लगेंगी यहाँ पर, लेकिन जो बॉडी है ना ये बड़ी है, इसकी बॉडी इस वजह से इसकी भी ग्रेडिंग कम है। और यहाँ पर देखिए इन दोनों की ही बॉडी लगभग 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 डिज़ाइन सेम ही है। इस चार्ट से हम लोग क्या समझ सकते हैं कि तरह तरह की कैंडल बना दी, नीचे 90%, 75, 60 और ये सब लिख दिया, इससे क्या समझ में आ जाता है? ये जस्ट पॉइंट ऑफ व्यू का फ़र्क है। इससे कम से कम ये तो समझ में आ जाता है कि हमारी आइडियल कंडीशन की कैंडल कौन सी है। आइडियल कैंडल के बाद में जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ बन रही हैं कैंडल्स के फॉर्म होने की, वो कुछ कुछ इस डिज़ाइन की होंगी। तो हम लोग इन वाली कैंडल्स को जो कि बाद में फॉर्म हो रही हैं, हम इन्हें कितनी अहमियत दे सकते हैं, कम से कम हमें ये वाला चार्ट देखने के बाद में ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी। हो सकता है अब से जब अगर आप Hammer देखो तो आपको समझ में आएगा कि नहीं, अगर हम अपनी आइडियल कंडीशन को ध्यान में रखते हैं तो उसके कंपैरिजन में बाकी सभी हल्की हैं, तो हम लोग सतर्क हो जाते हैं और भी एक्स्ट्रा कंफर्मेशंस के साथ वो आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे और ये ट्रेड में आपको हेल्प कर जाएंगे। अभी हमने बताया ना, हमने खुद ही आपसे कहा कि 90, 75, 75, 60, 60, ये सब 60 वाट परसेंट हमने लिखा, ये क्या है? कोई भी कैंडल का डिज़ाइन बना दिया, उसके नीचे कुछ परसेंटेज लिख दी, इससे क्या, क्या चेंज हो जाएगा? कुछ चेंज नहीं होगा। बस ये है कि अब आप कैंडल्स को ग्रेड वाइज पहचानने लगोगे। एक आइडियल कंडीशन की कैंडल है और उसके कंपैरिजन में जितनी भी कैंडल्स फॉर्म हो रही है आप उसको कंपेयर करने लगोगे कि नहीं, ये इसमें मज़ा नहीं आ रहा है, ये छोटी कैंडल बन रही है, या ये कुछ कुछ इनडिसीजन टाइप की कैंडल है, है ना। अभी जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है इसमें चलेंगे और इस पर कुछ चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे हम लोग। लेकिन उसके पहले आप ये समझ लो कि जब Hammer कैंडल का यूज़ होता है तो उसके साथ में कुछ कैंडल्स हम लोग मर्ज करते हुए चलते हैं कि Hammer को नेकेड यूज़ ना करके हमने ऐसा देखा है कि अगर हम एक कैंडल को और उसके साथ ऐड कर दें, ऐड ऑन कर दें, तो ये कैंडल और भी ज़्यादा मजबूत हो जाती है हमारी। वो कैंडल कौन सी है? देखिए सबसे पहली कैंडल, अब ये चाहे तो बुलिश कैंडल हो या बेरिश कैंडल, कोई भी। अब यहाँ पर एक, इसके बाद में अगर कोई एक Hammer कैंडल बन रही, हम आइडियल कैंडल यहाँ पर फॉर्म करेंगे। अगर ये Hammer बन रहा है हमारा, हमारी जो इसके पहले की कैंडल है, Hammer का हाई नहीं, Hammer कैंडल फॉर्म हो जाने से पहले की कैंडल का जो हाई है ना, ये इंपॉर्टेंट होता है। इसके बाद में इन्हीं फॉर्मेशंस को और ज़्यादा हम आगे एक्सप्लोर करते हैं तो एक तो हमें नॉर्मल कैंडल मिलती है ये, इसके बाद में एक और कैंडल में मिलती है और फिर एक और कैंडल, ये होती है रैक्स लाइन फॉर्मेशंस। अब आगे जितने भी पैटर्न्स बनते हैं सारे रैक्स लाइन फॉर्मेशन के पैटर्न हैं। अभी रैक्स लाइन पैटर्न पर हम लोग नहीं जाएंगे, अभी सिर्फ हम लोग ये देख रहे हैं कि एक Hammer का अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो इसके पहले अगर एक कैंडल हमें नॉर्मल कैंडल दिख रही है तो उस कैंडल के इंपॉर्टेंस होते हैं। अब यहाँ पर अगर हमें लो मार्क करना होगा, अगर हमें कैंडल्स के लोज मार्क करने हैं तो हम लोग क्या करते हैं ना कि जो फर्स्ट वाली कैंडल हमारी बन रही है, इस वाली कैंडल के अंदर अगर हमारी बॉडी रह जाती है Hammer की, तो फर्स्ट वाली कैंडल का लो मेरे लिए बन जाएगा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट। जैसे ही मार्केट इस वाले लेवल के नीचे आपको ट्रेवल करते हुए दिखाई पड़े ना, आप समझ लेना कि इसका ब्रेकआउट हो गया है। Hammer होने के साथ ही साथ जो हमारी Hammer कैंडल का लो है ये भी एक सपोर्ट बनेगा, यानी कि मार्केट यहाँ पर भी जा करके खड़े लेगी, क्योंकि प्राइस ने अप में ही अपने सपोर्ट्स को ब्रेक करना शुरू कर दिया था, तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं कि प्राइस हमारा ये वाला भी सपोर्ट ब्रेक कर देगी। तो हम लोगों ने यहाँ पर जानते हैं क्या किया, सपोर्ट ब्रेक होने के पहले ही यहाँ पर हमने अपनी एंट्री ली है और ये वाला ब्रेकआउट हमें पूरा का पूरा कैच करने का मौका मिलता है। और इसके जस्ट अपोजिट आप रैक्स लाइन फॉर्मेशन में जाओगे तो उसके ऊपर तो दो या तीन वीडियो हमने अपलोड किए हैं आप लोगों के लिए, आप उसको देख सकते हो। थ्री टाइप ऑफ फॉर्मेशन बनती है रैक्स लाइन के अंदर। जिस तरह का स्ट्रक्चर अभी हमने बनाया था कि एक नॉर्मल कैंडल बनती है, इसके बाद में आपकी Hammer बनी, Hammer बन जाने के बाद में एक जो थर्ड वाली कैंडल होगी, इसकी खास बात यह होती है कि ये सेकेंड वाली कैंडल के हाई के ऊपर या तो क्लोजिंग कर दे या फिर जो हमारी सेकंड वाली कैंडल बन रही है उस हाई के ऊपर इसकी विक होनी चाहिए। ये दो तरह की कैंडल्स हैं। इसमें एक जो कैंडल हमने फॉर्म नहीं की है, जिसमें कि मेरी थर्ड वाली कैंडल सेकंड वाली कैंडल के ऊपर ना तो विक निकाल पाती है और ना ही क्लोजिंग कर पाती है, तो उस कैंडल को हम लोग बिल्कुल भी अहमियत नहीं देते हैं। इसमें वॉल्यूम का भी अपना एक बहुत ख़ास यूज़ होता है, तो वॉल्यूम के ऊपर जो भी डिस्कशन है हम यहाँ पर पब्लिक प्लेटफॉर्म पर नहीं कर सकते, जिस तरह से हम लोग वॉल्यूम्स को Hammer के ऊपर देखते हैं। लेकिन वॉल्यूम्स को अगर आप ना भी देखो, उसको भी हटा दो, एक साइड कर दो, तो सिर्फ प्राइस प्राइस में इतना पोटेंशियल होता है कि आपको एक बेहतर ट्रेड ही प्रोवाइड करवा सकते। तो I hope कि Hammer के ऊपर अब आप पढ़ने चले जाओगे तो फिर आप बीस तरह की पीडीएफ्स पढ़ लो, जो भी जो कुछ भी आपको पढ़ना है पढ़ लो, लेकिन सारी चीज़ें लास्ट में ला करके आपको यहीं पर छोड़ेंगे। और कोई भी अगर आपको पढ़ाएगा तो Hammer कैंडलस्टिक्स को बिल्कुल सिंगल पढ़ाएगा कि ये Hammer होता है, इसके ऊपर बाई कर लो और नीचे आप स्टॉप लॉस लगा दो या जो भी कर दो। लेकिन Hammer का यूज़ सिंगल नहीं होता है। अपनी प्रीवियस कैंडल की बॉडी के स्ट्रक्चर्स के अकॉर्डिंग परसेंटेज वाइज उसके अंदर हम लोग वॉल्यूम्स को देखते हैं। वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग ही हम लोग Hammer में ये डिसाइड करते हैं कि किस डायरेक्शन में हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। पॉइंट ऑफ एक्शन के अकॉर्डिंग वो रेजिस्टेंस पर है या फिर सपोर्ट पर है, ये देखेंगे। परसेंटेज वाइज ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। जब भी हम किसी भी एक सिंगल कैंडल में यूज़ होने वाली कैंडल्स को एज अ ट्रेडिंग में उसका एक रियल टाइम में यूज़ करने के लिए जब हम चाहते हैं। अब हम चलेंगे अपने चार्ट के ऊपर और जो कि हमारा इस वक्त का रनिंग ट्रेड है उसके ऊपर हम कुछ इसके एग्जाम्पल देकर के आपको और भी अच्छी तरह से क्लियर करने की कोशिश करेंगे। डेली टाइम फ्रेम पर पहले ओवरऑलिटी को देखेंगे कि क्यों हमने इसके अंदर बाइंग किया। वॉल्यूम्स को ऑन कर लेते हैं। हमने आपको एक pattern बताया था फॉलिंग रोज और डिक्रीजिंग रोज, उन पैटर्न्स के अकॉर्डिंग उस हिसाब से यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स पिछले दो दिन से लगातार गिर रही हैं और वो गिर ही रही हैं सेम कलर से, मतलब प्राइस नेगेटिव में क्लोज हो रहा है। सो आज है तीसरा दिन, हमें अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करना होता है अपने रूल्स के अकॉर्डिंग। हमें सिर्फ और सिर्फ बाई साइड की अपॉर्चुनिटी चाहिए थी। हमने बिल्कुल भी कि प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है या खुलते ही हमने इसको बाई कर लिया, ऐसा नहीं है। प्राइस को थोड़ा सा हमने रन होने दिया है, वापस जब हमारी ट्रेडिंग जोन में एंटर किया है आठ दिसंबर के लो के अंदर, जैसे ही प्राइस हमारा आठ दिसंबर के कैंडल के अंदर गया है तब हमने इसको ट्रेड किया, क्योंकि यही ट्रेड करने की बिल्कुल एक सही अपॉर्चुनिटी थी। आप देखोगे कि हमने जो अपनी एंट्री ली है one four three seven point sixty five पर है और सारी रिमूव अगर हम कर देते हैं तो देखिए यहाँ पर जो निकल के आ गया ना one four three seven point sixty five, बिल्कुल इसी जगह पर हमने अपनी एंट्री ली है। ये हमारा ट्रेडिंग का पूरा जोन बन रहा था। अब ये क्यों, यही क्यों, यहाँ पर सिंपली प्राइस हमारे हाइस को कॉन्टिन्यूसली ब्रेक करता हुआ आ रहा है। जैसे कि ये वाली कैंडल हमने मार्क कर ली है। ये हमने क्यों मार्क की है, क्योंकि ये हाई वॉल्यूम के साथ एक मदर कैंडल फॉर्म हुई थी। अब इस जगह पर देखिए हमको हमारी ये कैंडल मिल रही है which is hammer candle. Hammer candle में हमने आपसे कहा ना कि हम लोग दो कैंडल्स को मिलाने के बाद में इसका यूज़ करते हैं, दो कैंडल्स को आपस में मर्ज करते हैं और मर्ज करने के बाद में इसका यूज़ करते हैं। अच्छा, इसको बहुत अच्छे से समझिएगा, क्योंकि इस वाली कैंडल के बनने के पहले की जो कहानी है उसके अकॉर्डिंग हम लोग ये तय करेंगे कि क्या हम इस कैंडल का यूज़ कर सकते हैं या नहीं कर सकते। यहाँ पर देखिए जो हाई वॉल्यूम के साथ में कैंडल बनी है इस जगह पर, यहाँ पर मदर कैंडल की तरह दिखती हुई एक फॉर्मेशन हमें दिख रही है। इस मदर कैंडल का अप साइड की तरफ ब्रेकआउट हुआ है हाई वॉल्यूम के साथ। हम ये जानते हैं कि मदर कैंडल का ब्रेकआउट जिस साइड में भी होता है प्राइस में कुछ समय तक उसी दिशा के मोमेंटम हमें दिखाई पड़ते हैं, दो तीन या चार दिन तक। ओके, सो यहाँ पर देखिए मार्केट ने पूरी तरह से क्लोजिंग कर दी, समझ में आ रहा है ना। क्लोजिंग कर देने के बाद में अगले दिन मार्केट ने क्या किया है कि यहाँ पर अपनी ओपनिंग दिखाई है और वापस से प्राइस हमारी थर्टीन दिसंबर के अंदर गई यहाँ पर, और इसने एक जंप दिखा दी ऊपर की तरफ। अच्छा, इसमें कैंडल्स की जो बॉडी लैंग्वेज है, उनके मोमेंटम्स हैं, किस तरह से प्राइस हमारा रिएक्ट कर रहा है, रिएक्शंस के साथ साथ में अगर हमें ये भी मालूम हो कि हमें Hammer कैंडल का यूज़ कैसे करना है ना, तो ये दोनों चीज़ें आपके फेवर में ही काम करेंगे। लेकिन अभी हमें कुछ नहीं आता, हमने कहीं से देख लिया बस Hammer कुछ इस तरह की दिखती है, आप कर दो काम, तब आप बहुत हो सकता है आप उसका यूज़ ना कर पाओ या उतने पोटेंशियल के साथ में यूज़ ना कर पाओ, या हो सकता है आपको Hammer ट्रैप कर ले, सही होने के बावजूद वो आपको ट्रैप कर ले जाए। अब यहाँ पर देखिए आप Hammer का यूज़ करो, कोई भी एक कैंडल बन रही है, जैसे कि ये कैंडल बनी, ये हमारी एक मदर कैंडल है। ओके, अब इस मदर कैंडल के हाई के ऊपर हमें चाहिए क्लोजिंग या फिर लो के नीचे क्लोजिंग हो जाए। इस केस में क्या हुआ कि प्राइस ने हाई के ऊपर क्लोजिंग दी।
वापस देखिए प्राइस ने यहीं पर अपनी ओपनिंग दिखाई, वापस प्राइस हमारा नीचे की तरफ आने लगा था, बट डाउन साइड की तरफ ना आते हुए प्राइस वापस से हमारा अप साइड की तरफ चला गया और यहाँ पर एक विक बन गई, क्योंकि जहाँ तक भी मार्केट ने मोमेंटम दिखाया तो वहाँ पर विक क्रिएट हो गई। तो अब इस Hammer का मतलब समझ रहे हैं आप, ये पूरी तरह से बुलिश Hammer है। कलर रेड होने के बावजूद भी ये बुलिश Hammer है। वापस देखिए थर्टीन नवंबर के बाद में ये वाली जो अपनी कैंडल जिसने Hammer क्रिएट किया था पाँच दिसंबर को, वापस से प्राइस हमारा तीस दिसंबर पर आया ही नहीं, वो नहीं आया। प्राइस ऊपर ऊपर में मूव किया, लेकिन अप साइड की तरफ से जाने के बाद में देखिए पिछले दो दिन से लगातार वॉल्यूम्स गिर रहे हैं और प्राइस भी नीचे की तरफ आ रहा है। वॉल्यूम्स गिर रही और प्राइस नीचे भी आ रहा है। इसका क्या मतलब हुआ कि प्राइस नीचे तो आ रहा है लेकिन इसके अंदर वो पोटेंशियल नहीं है कि कोई बड़ी रैली हमें दिखा सकता है। होने को हो भी सकता है, लेकिन अगर इसने शॉर्ट सेलिंग की, अगर ओवरऑल के अंदर शॉर्ट सेलिंग हुई तो फिर हम काम नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा जो व्यू अभी तक है, आज का ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले अभी तक का जो व्यू है कि इसके अंदर एक बाइंग होनी चाहिए। तो अगर बाई साइड की अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो हम काम करेंगे। अब देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें जो हम फोकस में रख के काम करें कि इस Hammer कैंडल ने हमारा, हमारी हेल्प कितनी की। हमारे एक रेजिस्टेंस की तरफ क्लोजिंग कर देने के बाद में नेक्स्ट डे इसके अंदर से इतना बड़ा रिजेक्शन आया। ये रिजेक्शन ही तो शो कर रहा है कि यहाँ पर एक बुलिश मोमेंटम हो सकता है। वापस से देखिए प्राइस हमारा उसी सपोर्ट लाइन पर आया, एक दो तीन, तीन दिन तक नहीं आया ना। वापस देखिए प्राइस नीचे की तरफ गिर गया है, लेकिन वॉल्यूम्स गिर रही हैं और प्राइस भी हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है। मतलब कि कुछ ना कुछ जो सिम्टम्स हमें दिखाई पड़ रहे हैं इसके अंदर प्राइस हो तो सेल है, बट सेल साइड में पोटेंशियल बहुत लो है इसका। अब जैसे ही मार्केट नीचे की तरफ आई, क्योंकि हमें मालूम है हमें जो एग्जीक्यूशन करना है वो one four three one point four zero इसके ऊपर नहीं करना, इसके नीचे नहीं करेंगे, क्योंकि इसके नीचे हो सकता है कि प्राइस में प-, शॉर्ट साइड का ट्रेड दिखाने के बाद में ट्रैप करके फिर से ऊपर की तरफ भाग जाए। तो हमने वेट किया कि प्राइस हमारा one four three one point four zero इसके ऊपर आए निकल के, और जैसे ही अपसाइड की तरफ जाएगा हम इसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। इस तरह से हमने इसके अंदर अपने Hammer का यूज़ किया। आप नेकेड यूज़ मत करना कि कहीं पर भी Hammer बनो और अपने नेकेड यूज़ कर लिया, और इसका यूज़ आप किसी भी टाइम फ्रेम पर कर सकते हो। अब जैसे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हम आ गए, ये वही मार्किंग है ना अपनी वन फोर थ्री वन जो कि अभी हमने की थी। अब जैसे ही मार्केट यहाँ पर आई है, हमें जो अपने कंफर्मेशंस लेने, कल का डे लो जो था हमारा, ये, ये वाला पॉइंट, यहाँ पर हमको हमारी एंट्रीज के कंफर्मेशंस मिले। अब ये जो दो लाइनें हमने ड्रॉ कर दी हैं चार्ट के ऊपर, one four three one point four zero, one four three eight point sixty five, हमें इसके बीच में अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेना और ट्रेड एग्जीक्यूट करना। सो यहाँ पर देखिए कितने अच्छे अच्छे प्राइस एक्शंस फॉर्म कर रही है मार्केट। लो लगा देने के बाद में प्रीवियस लो को प्रोटेक्ट करने के साथ साथ प्राइस अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है। इस जगह पर हमने अपनी एंट्री के कंफर्मेशंस लिए, स्टॉप लॉसेस, ये जो ग्रीन वाली हमारी कैंडल है जस्ट इसके लो पर अपने स्टॉप लॉसेस रखे हुए हैं। इस जगह पर वन फोर थ्री टू पर स्टॉप लॉस है एंड टारगेट्स ग्रीन वाली कैंडल का जस्ट हमारा हाई, आप डे हाई मान सकते हो, आज का जो डे हाई वो हमारा एग्जिट पॉइंट है। यहाँ पर, यहाँ पर हमें अपना एग्जिट होना है। अब हम वेट करेंगे प्राइस इस जगह पर आएगा तो हम यहाँ से बाहर निकल जाएंगे।
सो डे हाई भी इसने ब्रेक कर दिया तो भी हम बाहर चले जाएंगे, वेट करते हैं। सो I hope कि सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। अभी हम यहाँ पर भी आपको बोल रहे थे ना कि कैंडल्स को किस तरह से हम लोग मर्ज करते हैं, आपस में मिलाने के बाद में उसका एग्जीक्यूशन करते हैं। देखिए कितने अच्छे अच्छे हमको एग्जाम्पल्स मिल रहे हैं। आप सिंगल फॉर्मेशन, ये जो एक सिंगल कैंडल फॉर्म हो रही है ना, इसको छोड़ करके आप इसको मर्ज कर दो। जैसे देखिए यहाँ पर एक रेड कैंडल फॉर्म हुई, अब ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट हो जाएगा, ये ग्रीन वाली कैंडल और ये जो Hammer बना हमारा, इसके पहले की कितना अच्छा देखिए एग्जाम्पल है। ये जो ग्रीन वाली कैंडल है, जो चार्ट पर अभी हमने आपको समझाया भी था, वॉल्यूम्स को ऑफ करते हैं। तो जैसे ही इस ग्रीन वाली कैंडल के ऊपर मार्केट गई, यहाँ पर देखिए एक सस्टेनेबिलिटी आपको दिखाई पड़ेगी। यहाँ पर देखिए दो से तीन कैंडल के जो फॉर्मेट्स हम आपको बता रहे थे ना, एक दो तीन, हमारी सेंट्रल वाली कैंडल के ऊपर या तो मार्केट क्लोज कर दे या तो फिर विक बाहर की तरफ उसकी निकली होनी चाहिए। प्राइस की जो मोमेंटम है सेंट्रल वाली कैंडल के बाहर की तरफ होने चाहिए। यहाँ से फिर आपको एक मूव मिलेगा। और ये जो रीडिंग्स भी हम कर रहे हैं ये कहाँ पर कर रहे हैं, अपने डेली टाइम फ्रेम पर जितनी भी पॉइंट ऑफ एक्शन है हमारे उसके पास में हम लोग अपनी रीडिंग्स कर रहे हैं। अब आपको देखिए इसके रिजल्ट्स सामने आएंगे, इसके रिजल्ट्स दिखाई पड़ेंगे। एक तो होता है हमने बैक टेस्ट कर लिया, किसी भी चार्ट का स्क्रीनशॉट लेकर के उसके ऊपर हमने पिन बार को बहुत डिज़ाइन से मार्किंग कर दी कि यहाँ पर हम एंट्री ले लेते, यहाँ पर स्टॉप लॉस लगा देते। और एक होता है तरीका कि लाइव मार्केट में जो चल रहा है हमने उसके ऊपर ट्रेड भी लिया हुआ है। अब जो हम कोई भी चीज़ आपको समझाएंगे ना तो उसमें अलग तरह का एक कॉन्फिडेंस आएगा, आप उसको समझोगे, उसे ट्राई करोगे लाइव मार्केट में, उसके रिजल्ट्स निकलेंगे। प्रॉफिट्स देखिए अभी चल रहे हैं करीब थर्टीन थाउजेंड करोड़ के प्रॉफिट है। और जो हमारा टारगेट है, टारगेट इन द सेंस कि वापस चलते चार्ट पर, यहाँ पर देखिए टारगेट लाइन के ऊपर ही मार्केट हो सकता है कि क्लोजिंग करे। सो I hope कि सारी चीज़ें जो भी हमने समझाई वो आपको क्लियर हुई होंगी, कुछ कुछ पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे। सो थैंक्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कुछ भी अगर क्वेश्चन मन में हो तो आप उसको कमेंट कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। So thanks and will meet again.